हेलो बच्चों, पढ़ाई से प्रतियोगिता तक के अंतर्गत जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा कक्षा नाइन मॉडल पेपर फाइव के बारे में इस वीडियो में आपको हम आज बताएँगे। चलिए देखते हैं कि इसमें क्या-क्या प्रश्न पूछे गए हैं। बच्चों, इसका पहला प्रश्न है कि रेलगाड़ी शब्द है। अब यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं कि तद्भव शब्द है, क्या विदेशी शब्द है, या देशज या शंकर। आप जानते हैं कि रेलगाड़ी जो है संकर शब्द है और इसका उत्तर भी यही है, यानी कि डी वाला जो है ये इसका उत्तर है। आप, हम आपको बता दें कि ये कैसे है रेलगाड़ी। तो रेलगाड़ी किससे बना है? रेल प्लस गाड़ी से बना है। अब वे शब्द जो दो भाषाओं के शब्दों को मिलाकर बनाए जाते हैं वे क्या कहलाते हैं? संकर शब्द कहलाते हैं। जैसे रेल अंग्रेजी शब्द है और गाड़ी जो है वो हिंदी शब्द है, यानी कि दो भाषाओं के मेल से जो है ये शब्द बना है, इसलिए ये संकर शब्द है। तद्भव शब्द को आप जानते ही हैं कि तद्भव शब्द किसे कहते हैं, जिनमें कुछ बदलाव किया जाता है या परिवर्तन करके जो शब्द हिंदी में, संस्कृत से हिंदी में आए हैं उन्हें तद्भव शब्द कहते हैं। और विदेशी शब्द जो अन्य भाषाओं से, यानी कि जो बाहर की भाषाओं से हमारे हिंदी में आए हैं उन्हें विदेशी शब्द कहते हैं। और देशज शब्द जो कहते हैं वो हमारी जो परंपरा से हमारी चले आए हैं, पुरानी परंपरा से जो शब्द हमारे देश में प्रयोग होते हैं वो देशज शब्द कहलाते हैं। तो इसका बच्चों आंसर कौन सा है? डी वाला इसका आंसर है कि रेलगाड़ी शब्द है संकर शब्द। अब इसका दूसरा प्रश्न के देखते हैं हम कि निम्नलिखित शब्दों में से पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। चलिए पहले हम ये उत्तर पढ़ने से पहले पुल्लिंग की परिभाषा हम आपको बता देते हैं कि पुल्लिंग शब्द का वह रूप होता है जिससे ये पता लगाया जाता है कि वह पुरुष जाति का है या किस जाति, वह पुरुष जाति का है, कोई भी हो, क्या चाहे जानवर हो, चाहे मनुष्य हो या आ, कोई, कोई भी वस्तु हो। जैसे अब इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है सूची पत्र, दूसरा है किताब, तीसरा है गंगा और चौथा है संसद। संसद। अब हम ए को छोड़कर अगर बी, सी और डी को देखते हैं तो ये कैसे हैं, स्त्रीलिंग में श्रेणी में आते हैं। लेकिन ये जो सूची पत्र जो है ये पुल्लिंग की श्रेणी में आता है, अतः हमारा उत्तर जो है ए सही है। अब इसका तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से वृद्धि स्वर संधि कौन सी है? पृथ्वीश, अब यहाँ चार शब्द दिए हुए हैं, पृथ्वीश, दूसरा है विद्यार्थी, तीसरा है महेंद्र और चौथा है महौषध। तो पहला जो अगर हम देखते हैं कि ए, बी और सी ये देखते हैं तो ये वृद्धि संधि में नहीं आते हैं, बल्कि डी वाला जो ऑप्शन है महोषध, तो ये जो है ये वृद्धि संधि में आता है। अब हम आपको बता दें कि क्यों आता है ये, कि वृद्धि संधि जो होती है वो बच्चों जब संधि करते समय अ आ के साथ ए, ए हो तो ए बन जाता है, उसका दोनों को प्लस करके क्या बन जाता है, ए बन जाता है। और जब अ आ के साथ ओ ओ हो तो ओ बनता है। जैसे अगर हम इसकी संधि करें महोषध की तो महा प्लस औषध। अब हम इसमें पहला पद देखते हैं, तो पहला पद क्या आया है, महा, तो यहाँ पर क्या आया है, आ। और दूसरा पद जो है इसका औषध, यानी कि ओ आया है। दूसरे पद में क्या आया है, शुरू का जो है दूसरे पद के जो पहला शब्द, पहला वर्ण है वो है ओ, ठीक है। तो आ प्लस ओ मिलकर क्या बन गया, ओ, तो ये इसलिए महोषध बन गया। तो ये कौन सी संधि में आता है, ये वृद्धि संधि में आता है। अब इसका चौथा प्रश्न है कि शोक कुल से, शोक कुल में समास है। अब ये जो शोक कुल जो शब्द बना है शोक से आकुल से बना है, ठीक है। ये तत्पुरुष समास है, कर्मधारय समास है, बहुव्रीहि समास है या अव्ययीभाव समास है। तो हम देखते हैं कि शोक से आकुल, यानी कि यहाँ पर से जो है वो विलुप्त है, ये नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन से जो है वो अंडरस्टूड है और जो है शोक से शोक से आकुल यानी है ना शोकाकुल, शोककुल। तो ये जो है ये तद्भव तत्पुरुष समास की श्रेणी में आता है। अब ये देखते हैं कि ये तत्पुरुष समास की श्रेणी में क्यों आता है। इस पहले हम आपको समझा देते हैं कि तत्पुरुष समास जिस समास में पहला जिस समास का समास सब शब्द का पहला जो पद होता है वो प्रधान होता है, यानी कि उत्तर पद जो होता है वो प्रधान होता है, और दोनों पदों के बीच में क्या अंडरस्टूड होता है कि छिपा हुआ होता है, वो विलुप्त होता है कि के लिए, से, के, की, ये जो शब्द होते हैं, ये जो वाक्य को जोड़ने वाले जो शब्द होते हैं ये छिपे हुए होते हैं। जैसे मैं आपके सामने वो बोल रही हूँ, एक उदाहरण दे रही हूँ, यश प्राप्त। तो देखिए यश प्राप्त है ना, अब इसमें काकी नहीं आ रहा है, अगर हम इसे खुल कर खोल कर लिखेंगे तो यश को प्राप्त। जैसे हमने एक शब्द बोला सर्वज्ञ, है ना, तो सबको जानने वाला, यही तो होगा सर्वज्ञ यानी कि सबको जानने वाला। तो इसका क्या हुआ कि ये तत्पुरुष समास है।
तो इस शोक शोक कुल में क्या आ रहा है? शोक से आकुल, ठीक है। अब चलिए हम कर्मधारय समास की भी परिभाषा देख लेते हैं कि कर्मधारय समास किसे कहते हैं। बच्चों, कर्मधारय समास, इसमें जो पहला पद होता है वो विशेषण होता है और दूसरा पद जो होता है वो विशेष्य होता है। विशेषण शब्द यानी कि विशेषता बताने वाले, और विशेष्य किसे कहते हैं? जिन शब्दों के बारे में, जिन शब्दों की विशेषता बताई गई है, जैसे परमेश्वर, परम है जो ईश्वर, मुख कमल, मुख के समान है, कमल के समान है जो मुख, ठीक है। अब बहुव्रीहि समास को देख लेते हैं कि बहुव्रीहि समास में कोई भी पद जो होता है वो प्रधान नहीं होता है और दोनों पद जो होते हैं वो किसी तीसरे पद की तरफ इशारा करते हैं। जैसे मैं आपके सामने एक उदाहरण बोल रही हूँ कि त्रिलोचन। त्रिलोचन का मतलब आप समझ ही गए होंगे, तीन आंखों वाला, है ना। तीन आंखों वाले कौन होते हैं? शिव जी। अब एक और उदाहरण सुनिए कि चतुर्मुख, यानी कि इसका अर्थ क्या हुआ कि चार हैं मुख जिसके, किसके चार हैं मुख, किसकी तरफ इशारा है इसमें? ब्रह्मा जी की तरफ, ठीक है। अब इसमें है अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास बच्चों, इसमें जो प्रथम पद होता है वो प्रधान होता है और वह अव्यय शब्द हो, होता है, जैसे यथा मति, यानी कि मति के अनुसार, ठीक है। अब इसका पांचवा प्रश्न हम देखते हैं कि क्रिया कैसा शब्द है। पहला है इसका अविकारी शब्द, दूसरा है विकारी शब्द, तीसरा है विशेषण शब्द और इसमें से कोई नहीं। तो हम इसका अगर उत्तर देखते हैं तो ये जो क्रिया जो है ये विकारी शब्दों में आता है, तो बी जो इसका उत्तर है वो बिल्कुल सही है। चलिए अब हम अविकारी शब्दों की परिभाषा भी देख लेते हैं कि अविकारी शब्द किसे कहते हैं बच्चों, कि जिन शब्दों में परिवर्तन होता रहता है, जैसे अच्छा, अच्छे, इसमें कौन-कौन से क्या क्या चीज़ें आती हैं, इसमें क्या-क्या शब्द आते हैं कि संज्ञा शब्द आते हैं, सर्वनाम शब्द आते हैं, विशेषण शब्द आते हैं और क्रिया शब्द आते हैं। अब विकारी शब्द जो होते हैं, तो विकारी शब्द जिन शब्दों में, विकारी शब्द किसे कहते हैं बच्चों, कि ऐसे शब्द जो लिंग, वचन और काल से प्रभावित होकर अपना रूप बदल लें, जैसे लड़का, लड़के और लड़कों, है ना। यहाँ वचन के अनुसार इनको रूप बदला गया है। अब विशेषण तो आप जानते ही हैं कि संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं, जैसे सुंदर, बड़ा, काला, ठीक है। तो हमारा कौन सा उत्तर सही है?
क्रिया कैसा है? विकारी शब्द है। अब यहाँ छठा प्रश्न देखते हैं इसमें कि कनक धतूरा को कहते हैं और कनक कन एक अर्थ दूसरा भी है। क्या प्रसाद है, क्या कसौटी है, क्या आभूषण है? नहीं, ये तीनों नहीं है, बल्कि क्या है? डी वाला जो है हमारा उत्तर बिल्कुल सही है कि सोना। कनक का एक अर्थ जहाँ धतूरा होता है वहीं सोने को भी क्या कहा जाता है? कनक से उपा, कनक कहा जाता है। अब देखिए इसका सातवां प्रश्न है कि निम्न, निम्नलिखित में शिव का पर्यायवाची शब्द है। अब क्या शिवालय है, क्या रुद्र है, क्या रुद्राक्ष है, क्या हरि है? चलिए इनके मीनिंग देख लेते हैं कि शिवालय का मीनिंग होता है कि देव मंदिर या शिव मंदिर, ठीक है, तो ये नहीं हो सकता हमारा। सी का अगर हम देखते हैं कि रुद्राक्ष, शिवाक्ष और केसरी को कहते हैं। अब हरि का अगर डी वाला देखते हैं हम कि हरि किसे कहते हैं? विष्णु जी को कहते हैं और त्रिलोकेश भी कहते हैं, तो ये भी नहीं हुआ हमारा। तो अब हमारा कौन सा बचा? बी बचा, जो हमारा उत्तर सही है कि शिव का जो पर्यायवाची शब्द है वो रुद्र है, ठीक है। अब आठवां इसका प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित नियम विरुद्ध कार्य करना अर्थ के अनुकूल सही मुहावरा है। अगर हम किसी के नियम विरुद्ध कार्य करते हैं तो इसके लिए एक मुहावरा, यहाँ पर चार मुहावरे दिए गए हैं, उन्होंने ये पूछा है कि इसके लिए एक मुहावरा चुनिए। पहला है सूरज को दिया दिखाना, उल्टी गंगा बहाना, दाई से पेट छुपाना और चौथा है नौ दो ग्यारह हो जाना। अब अगर हम पहले का उत्तर देखते हैं, पहले का अर्थ देखते हैं कि सूरज को दिया दिखाना क्या है, इसका अर्थ है कि प्रसिद्ध व्यक्ति का परिचय देना, ये नहीं हो सकता। अब अगर हम सी का देखते हैं कि दाई से पेट छिपाना, कि जानकार से भेद छिपाना, इसका अर्थ ये है, तो ये भी हमारा नहीं हो सकता है। अब डी का अगर हम देखते हैं कि नौ दो ग्यारह हो जाना यानी कि भाग जाना, तो ये भी हमारा इसका अर्थ नहीं हो सकता, क्योंकि ये मुहावरा है कि नियम विरुद्ध कार्य करना। अब बी बचा हमारा, तो इसके लिए कौन सा मुहावरा आएगा कि उल्टी गंगा बहाना। उल्टी गंगा बहाना यानी कि रीति के विपरीत कार्य करना, वही हो गया ना नियम विरुद्ध कार्य करना। तो हमारा बी जो है वो उत्तर सही है। अब इसका नवा प्रश्न देखते हैं कि तद्भव शब्द पहचानिए। तद्भव शब्द आप जानते ही हैं कि जिनमें परिवर्तन करके हिंदी भाषा में लाया गया है जिन शब्दों को संस्कृत से, और तत्सम शब्द जो ज्यों के त्यों प्रयोग किए गए हैं हमारे हिंदी में संस्कृत भाषा से आए हुए।
तो हम देखते हैं कि पहला है आधा, दूसरा है कूप, तीसरा है विद्या और चौथा है व्योम। हम ये देखते हैं कि बी, सी और डी जो है वो तत्सम शब्द हैं, शुद्ध हिंदी के हैं और ये जो आधा है ये परिवर्तन वाला शब्द है। तो ये जो है ए जो है इसका उत्तर हमारा वो बिल्कुल सही है। अब दसवां प्रश्न हम देखते हैं कि निम्न नाम में से एक की वर्तनी अशुद्ध है। अब इसमें यहाँ पर अशुद्धि है, वर्ण अशुद्धि दी हुई है कि कौशल्य। अगर हम कौशल्या को देखते हैं तो बिल्कुल सही लिखा है। मैथिली शरण गुप्त को देखते हैं तो ये भी सही लिखा हुआ है। मेघनाथ को देखते हैं, सी वाले को देखते हैं तो मेघनाथ भी सही लिखा हुआ है। यदि हम डी वाले को देखते हैं कि राहुल सांस्कृतयानन, देखिए राहुल सांस्कृतयानन लिखा है। अब यहाँ अगर हम देखते हैं तो लेकिन हाँ, सही नाम क्या है? राहुल सांकृत्यायन। तो ये जो सा है, आधा सा है, ये इसमें बढ़ा कर दिया गया है। तो ये जो है हमारे सा वर्ण की जो है गलती है। तो ये जो है हमारा इसका उत्तर जो है अशुद्ध वर्तनी किसकी है? डी वाले ऑप्शन की अशुद्ध वर्तनी है। अब बच्चों ये तो थे प्रश्न। अब हम देखते हैं अनुच्छेद। इसमें से भी प्रश्न पूछे गए हैं कि चलिए पहले इसको हम पढ़ लेते हैं कि पाश्चात्य सभ्यता एवं संस्कृति में बहुत सी बातें होते हुए भी वह मूलतः अधिकार प्रधान, भोग प्रधान है। उसमें अपने सुख की प्रवृत्ति प्रधान है। इसलिए यहाँ प्रधान जोर शरीर सुख भोग और उसके नियमित अगणित साधन जुटाने की ओर है, जबकि भारतीय संस्कृति अनेक बुराइयों के होते हुए भी मुख्यतः धर्म प्रधान, कर्तव्य प्रधान, त्याग और तपस्या प्रवृत्ति मूलक संस्कृति है। विश्व मानव या विश्व मानवता एवं संस्कृति का निर्माण तभी संभव है जब मनुष्य अपने शरीर का विचार इस सीमा तक ना करे कि उस प्रयत्न में वह आत्मा, वह प्राण ज्योति ही तिरोहित हो जाए, जिससे मानव मानव है। स्पष्टतः भारतीय संस्कृति में अहिंसक जीवन निर्माण की, दूसरों के लिए जीने की संभावनाएँ अधिक होने से गांधी जी की श्रद्धा थी कि भारतीय संस्कृति ही हमारे जीवन का द्वीप है, दीप है और वही विश्व संस्कृति या विश्व मानवता की आधारशिला बन सकती है। अब हमने ये अनुच्छेद पढ़ा, इसके चलिए प्रश्न भी देख लेते हैं कि कौन-कौन से हमसे प्रश्न किए गए हैं इसमें।
इसका पहला प्रश्न हमसे पूछा गया है कि पाश्चात्य संस्कृति के संबंध में सत्य है, क्या बात सत्य है? तो यहाँ पर चार बातें दी हुई हैं। पहला है वह भौतिकवादी भौतिकवादी संस्कृति है। दूसरा है वह शारीरिक सुख प्रदाता संस्कृति है। तीसरा है वह भारतीय संस्कृति से उत्प्रेरित है। चौथा है वह यथार्थवादी संस्कृति है। अब जो इसका बी, सी और डी जो है वो उत्तर गलत है, लेकिन ए उत्तर जो है वो इसका सही है कि पाश्चात्य संस्कृति के संबंध में क्या बात सत्य है, क्या वचन सत्य है कि वह भौतिकवादी संस्कृति है। अब इसका दूसरा प्रश्न है इसमें कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है। यहाँ पर भी कथन दिए हुए हैं कुछ, उनमें से जो सत्य कथन है वो हमें सही का निशान लगाना है कि पाश्चात्य संस्कृति पूर्णतः निवृत्ति मूलक मूलक है। दूसरा है पाश्चात्य एवं भारतीय संस्कृति में गुण दोष विद्यमान है। तीसरा है कि पाश्चात्य संस्कृति प्रवृत्ति एवं निवृत्ति मूलक का मिश्रण है। चौथा है भारतीय संस्कृति स्वार्थ एवं पदार्थ भाव का मिश्रण। बच्चों अगर हम ए, सी और डी को देखते हैं तो ये बिल्कुल गलत वाक्य है। अब हमारा बी बचा तो हमारा बी जो है वो बिल्कुल सही है। कौन सा वचन, कौन सा कथन सत्य है कि पाश्चात्य एवं भारतीय संस्कृति में गुण और दोष विद्यमान है। अब इसका तीसरा प्रश्न हम देखते हैं कि पाश्चात्य का विलोम है। ठीक है, तो पहला है पूर्व, दूसरा है उत्तरीय, चौथा है पौर्वात्य और तीसरा है दक्षिप्य दक्षिक्ष्य। तो इसका ए, सी और डी जो है वो बिल्कुल गलत है। इसका जो है ए, बी और डी जो है वो गलत है, लेकिन सी उत्तर जो है पौर्वात्य, ये बिल्कुल हमारा सही है। तो इसका उत्तर कौन सा हुआ? सी उत्तर हुआ। अब इसका चौथा प्रश्न हम देखते हैं कि पर दुख कातरता से संबंधित कथन है। पहला है इसका ऑप्शन है अहिंसक प्रवृत्ति और दूसरों के दूसरों के लिए जीना। दूसरा है धर्म, कर्तव्य, त्याग एवं विश्व मानवता। तीसरा है आत्मा एवं प्राण ज्योति का उत्कर्ष और चौथा है परोपकार हेतु सुख साधन जुटाना। इसका जो बी, सी और डी है वो बिल्कुल गलत है, लेकिन ए उत्तर जो है इसका वो बिल्कुल सही है कि अहिंसक प्रवृत्ति और दूसरों के लिए जीना।
कि पर दुख कातरता का क्या से संबंधित कौन सा कथन है कि अहिंसक प्रवृत्ति और दूसरों के लिए जीना कथन इससे संबंधित है। अब इसका पांचवा प्रश्न देखते हैं हम कि उपयुक्त गद्यांश का सर्वाधिक उपयुक्त शीर्षक है। क्या हम इसे, इसको क्या शीर्षक दे सकते हैं? पाश्चात्य एवं भारतीय संस्कृति। दूसरा है केवल भारतीय संस्कृति। तीसरा है कि भारतीय संस्कृति मानवीय संस्कृति। और चौथा है कि भारतीय संस्कृति सर्वश्रेष्ठ संस्कृति। तो अब बच्चों हम देखते हैं इसके उत्तर को कि ए, बी और सी बिल्कुल गलत है, लेकिन डी जो है वो हमारा बिल्कुल उत्तर सही है कि हम इस गद्यांश को पढ़कर कौन सा शीर्षक दे सकते हैं कि भारतीय संस्कृति सर्वश्रेष्ठ संस्कृति। तो बच्चों ये आपने मॉडल पेपर फाइव को देखा और पढ़ा और इस वीडियो के माध्यम से समझा। बच्चों ये वीडियो जो हम बना रहे हैं, ये जो आपको पढ़ा रहे हैं हम इन वीडियो के माध्यम से, तो बच्चों इनको देखा कीजिए और इसमें आपका बहुत सा सॉल्यूशन हो जाएगा। ये जो प्रश्न है, कोई ना कोई प्रश्न कभी आ जाता है तो आपको एकदम ध्यान आ जाएगा कि अरे हमने ये वीडियो में देखा था तो यही हमारा प्रश्न आ गया। हो सकता है कि अनुच्छेद भी आ जाए, है ना। तो ये वीडियो जो है आपके बहुत काम की हैं, आप इसे इन्हें अच्छे से देखिएगा, बार-बार देखिएगा। यदि आप एक चीज़ को बार-बार देखते हैं तो वो चीज़ जो है इन व्यक्ति के मस्तिष्क पर चढ़ जाती है और वो जो है भूलने से भी नहीं भूलती। ठीक है, आपकी इसको देखने से बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। आप सभी बच्चों।